Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारा ड्राइंग टैब चल रहा है और इस ड्राइंग टैब्स के अंदर आज हम आगे पढ़ने वाले हैं री क्लाउड्स को। यस, revision clouds को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि आरईवी क्लाउड्स क्या होता है, इसका यूजेस क्या है, इसको किस तरह से यूज किया जा सकता है, AutoCAD के अंदर ये कहाँ पे शो होता है, शॉर्टकट की क्या है, इन सभी के बारे में वन बाय वन हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो बेसिकली मैं आपको बात बताना चाहूंगा revision cloud का यूज कहाँ पे यूज होता है। तो बेसिकली देखिए, आप किसी ड्राइंग को बनाते हैं, जैसे आप किसी मैपिंग को बनाते हैं और मैपिंग को बनाते वक्त आपको किसी चीज को हाईलाइट करना है, किसी लेंथ को हाईलाइट करना है, किसी आर्क को हाईलाइट करना है या किसी सर्कल को हाईलाइट करना है। हाईलाइट करने का मतलब ये नहीं होता है कि वहां पर उसका कलर चेंज करना। बेसिकली आप उसे हाईलाइट अलग शो दिखाना चाहते हैं। जैसे आपने कोई लाइन लेंथ ड्रॉ की है, उस लाइन लेंथ को यदि आप अलग से शो करना चाह रहे हैं अपने स्टाइल से, तो वो उसमें क्या कर सकते हैं, आप revision cloud का यूज कर सकते हैं। revision cloud के थ्रू आप वहां पर क्या कर सकते हैं, उस लाइन की टाइप को चेंज कर सकते हैं। देखिए, लाइन टाइप चेंज करना एक अलग पॉइंट होता है, लेकिन ये वाला जो लाइन टाइप चेंज होता है ये किस तरह से होता है इसके बारे में देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए, बेसिकली जो revision cloud होता है यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जो आपकी लाइन की जो लाइन की लेंथ है, यस, आपकी जो लाइन है उसको आप चेंज कर सकते हैं क्लियरली, और आप इच्छा अनुसार आपके फ्री हैंड भी यहाँ पर क्लाउड्स बना सकते हैं। आप जरा देखते हैं AutoCAD के अंदर कि AutoCAD के अंदर किस तरह से दिखता है। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा revision cloud के लिए आप यहाँ पर आरईवी क्लाउड एंटर करेंगे AutoCAD के अंदर कमांड विंडो के अंदर, तो आपको वहां पर क्या करेंगे, आपका revision cloud इनेबल हो जाएगा। लेकिन आप वहां पर नहीं करना चाहते हैं, आप AutoCAD के कमांड विंडो से यूज करना चाहते हैं, तो देखते हैं वहां पर किस तरह से होता है। तो चलते हैं AutoCAD में। तो देखिए यहाँ पर AutoCAD में आ चुके हैं। AutoCAD में आने के बाद सबसे पहले मैं यूनिट डिफाइन कर लेता हूँ। यूनिट डिफाइन करने के बाद जरा देखिए यहाँ पर यूनिट डिफाइन कर लेते हैं। तो यूनिट डिफाइन कर ले सबसे पहले, तो यहाँ पर हमारे पास है आर्किटेक्चर, यहाँ पर हो गए one by fourth and inches and okay okay. अब चलते हैं यहाँ पर, देखिए मैंने सारे कमांड को डिसेबल कर दिया है। अब जरा देखिए यहाँ पर बात करें revision cloud के बारे में, तो revision cloud आपको कहाँ मिलता है, तो देखिए यहाँ पर देखिए जैसे ही मैं ड्राइंग टैब को ओपन करूंगा तो यहाँ पर आपके पास है revision cloud, yes REV cloud यहाँ पर है, revision cloud है। अब जरा revision cloud को एंटर कर, क्लिक करा जाए यहाँ पर, तो यहाँ पर आपके पास दो तीन टाइप के revision cloud मिलते हैं। पहला यहाँ पर रेक्टेंगल है, दूसरा यहाँ पर पॉलीगन्स है और तीसरा यहाँ पर क्या है, फ्री हैंड है। अच्छा देखिए, एक तो ये तरीका हो गया, दूसरा यहाँ पर हमारे पास क्या है, शॉर्टकट कमांड का। तो शॉर्टकट कमांड का यूज करें यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ R E V, yes R E V cloud enter करूंगा तो देखिए यहाँ पर देखिए आरईवी के ऊपर यहाँ पर रिवॉल्व यूज हो रहा है, वो हम बाद में देखेंगे, वो हमारे पास थ्री डी का प्रॉब्लम पार्ट है। लेकिन अभी यहाँ पर हम बात कर रहे हैं revision cloud की, तो आरईवी क्लाउड आपको नेक्स्ट पॉइंट दिख रहा होगा, यस, इसको एंटर करते हैं यहाँ पर। तो जैसे ही हमने इसको एंटर किया यहाँ पर, तो आपके पास क्या लिखा हुआ है, देखिए revision cloud या the first corner point. Yes, आपको यहाँ पर कहना है फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट देना है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर मैंने क्या कर दिया है, फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट दे दिया। Okay, specify second object, specify opposite corner point, opposite corner point देना है। तो देखिए मैंने इसको अपोजिट कॉर्नर पॉइंट दे दिया। अब आप सोच रहे होंगे सर ये तो रेक्टेंगल बन रहा होगा, तो एक बार बात करें यहाँ पर, देखिए revision cloud के अंदर यदि आप बाय डिफॉल्ट वर्क करते हैं तो वो रेक्टेंगल होता है। उसके बाद आपको पॉलीगन्स वर्क करना है, किस तरह से वर्क करना है वो सब हम वन बाय वन देखेंगे। तो देखिए इसमें देखिए आपको बात बताते हैं, जैसे आपने यहाँ पर रेक्टेंगल कमांड का यूज करके रेक्टेंगल को ड्रॉ किया था। यस, रेक्टेंगल कमांड का यूज करके रेक्टेंगल को ड्रॉ करते हैं और रेक्टेंगल को ड्रॉ करने के बाद देखिए जरा revision cloud के बारे में डिस्कस करें तो देखिए revision cloud और रेक्टेंगल कमांड के थ्रू क्या डिफरेंस है। तो देखिए रेक्टेंगल कमांड के लिए आपके पास क्या था, एक रेक्टेंगल ड्रॉ हो रहा था जिसमें आपके सारी स्ट्रेट लाइन यूज हो रही थी। लेकिन revision cloud के थ्रू अब जब आप इसे revision cloud के थ्रू रेक्टेंगल ड्रॉ कर रहे हैं तो यहां पर देखिए आपके पास कुछ जिगजैग टाइप की ड्रॉ हो रही है। यस, यहाँ पर इसमें मैंने क्या किया है, इस रेक्टेंगल को एक स्पेशली लाइट हाईलाइट से ड्रॉ किया है। यहाँ पर एक स्पेशल लाइट यहाँ पर अलग डिजाइन से ड्रॉ किया है ताकि हमें लगे कि हाँ ये हमारा रेक्टेंगल अलग है प्लस ये वाला रेक्टेंगल अलग है, इसका कोई और पर्पज यूज होने वाला है। जैसे आप किसी ड्राइंग को बनाते हैं, ड्राइंग को बनाते बनाते वक्त आप चाहते हैं कि इस चीज को हम बाद में नोटिफाई करें, फर्स्ट टाइम इसको नोटिफाई ना किया जाए, इसको बाद में स्टाइल में नोटिफाई किया जाए, तो वहां पर आप revision cloud का यूज करके आप अपनी ड्राइंग के अंदर आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन जब आपकी ड्राइंग कंप्लीट होगी फिर आपको वापस यहाँ पर लर्न करना है कि हमने कौन कौन सी चीजों को यहाँ पर स्टॉप किया था। यस, कौन कौन सी स्टॉप को हमने बाद के लिए छोड़ा था, तो उसको हम आप देख सकते हैं revision cloud के थ्रू। देखिए revision cloud के थ्रू आप देख रहे हैं इसकी डिजाइन चेंजेस है, डिजाइन चेंज है, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग इसको वापस से रीअरेंज कर सकते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पर। तो revision cloud आपके लिए क्या यूजफुल होने वाला है कि आप किसी भी चीज को अपने अनुसार हाईलाइट कर सकते हैं। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर revision cloud के अंदर और कौन कौन से मेन्यू है तो उनके बारे में डिस्कस करें यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा revision cloud की, तो यहाँ पे R E V, yes R E V cloud enter किया है यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा है फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट और यहाँ पर ऑब्जेक्ट आगे और भी आपके पास मेन्यू दे रखे हैं। तो सबसे पहले बात करें फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट की, तो देखिए फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट के बाद मैं यहाँ पे करूंगा तो अपोजिट कॉर्नर पॉइंट, तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट हमारे पास क्या बन रहा है, रेक्टेंगल ड्रॉ हो रहा है। क्लियर हो गया यहाँ पर। ओके, इसको हटा देते हैं अब यहाँ पर। अब चले हमारे पास नेक्स्ट यहाँ पर, तो देखिए R E V R E V and cloud enter कर रहा हूँ यहाँ पर। तो R E V cloud enter करने पर यहाँ पर लिखा रहा है arc length, yes arc length के ऊपर क्लिक करें मैं यहाँ पर, तो ए एंटर किया मैंने यहाँ पर। ओके, यहाँ पर बोला गया है minimum arc length of the arc के बारे में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ टू एंटर कर देता हूँ। ओके, अब जरा बात कर रहे हैं यहाँ पर मैक्सिमम आर्क लेंथ के बारे में पूछा जा रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पे भी मैं टू एंटर करके ओके कर देता हूँ। अब जरा बात देखें यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट फिर से, तो देखिए यहाँ पे मैं by default first corner point दे रहा हूँ और जरा यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। अब जरा देखिए यहाँ पर देखिए मिनिमम और मैक्सिमम आर्क लेंथ के बारे में डिस्कस करने पर यहाँ पर क्या फर्क पड़ा। तो देखिए बात करें यहाँ पर, देखिए बेसिकली जब मैंने पहले आर्क लेंथ दिया यूज की थी, यस जब मैंने पहले यूज किया था इस चीज को, तो देखिए आपके पास पहले जो प्री डिफाइंड वैल्यू थी वो कुछ और थी। यस, पहले जो डायग्राम बन रहा था वो कुछ और बन रहा था, लेकिन अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि आपकी जो आर्क है यहाँ पर, जरा यहाँ पर देखिए, ये जो आपके पास स्पेसिफाई यहाँ पर जो आर्क बन रहे हैं, यहाँ पे जो क्लाउड बन रहे हैं, यहाँ पर ये क्लाउड की जो लेंथ है वो यहाँ पर बढ़ चुकी है, एक स्पेसिफाई पॉइंट के साथ बढ़ चुकी है। यदि आप इस क्लाउड की लेंथ को और बढ़ाना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर है, ये अभी हमारे पास नॉर्मल क्लाउड है, अब आप चाहते हैं इसको और बढ़ाना चाहते हैं, तो देखिए आर ई वी एंटर करना है, R E V cloud enter करना है यहाँ पर। ओके, यहाँ पे फिर जाना है आर्क लेंथ के अंदर, आर्क लेंथ के अंदर जाके यहाँ पे फिर से पूछा रहा है minimum length of the arc.
Minimum length of the arc मतलब यहाँ पर starting point of the arc and maximum point यहाँ पर आर्क देना पड़ेगा। तो देखिए minimum length of the arc यहाँ पर दे देते हैं, यहाँ पर देखिए इस बार कर देते हैं यहाँ पर थ्री। ओके, यहाँ पर maximum length of the arc पूछा जा रहा है तो यहाँ पर मैं दे रहा हूँ फिर से थ्री और फिर से एंटर कर रहा हूँ। ओके, अब यहाँ पर देखिए first corner point, second corner point enter करते हैं। तो देखिए इन दोनों लेंथ में, इन दोनों के आर्क में क्या बहुत ज्यादा डिफरेंस हो चुका है। देखिए यहाँ पर जो आर्क थी वो यहाँ पर छोटी छोटी बनी थी, यस स्मॉल स्मॉल आर्क बनी थी, लेकिन यहाँ पर जब आर्क देखेंगे तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आपकी जो आर्क हो रही है वो ज्यादा लेंथी हो रही है। यस, आपके जो यहाँ पर क्लाउड्स बन रहे हैं वो यहाँ पर जो इसकी डिस्टेंस है वो ज्यादा हो रही है। क्लियर हो गया यहाँ पर। तो बेसिकली आप यहाँ पर ये जो आर्क स्टाइल है आप इसे चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। यस, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, जैसे चाहे वैसे इसको यूज कर सकते हैं। जैसे आपने प्री डिफाइन देखा था तो वहां पर हमारे पास जो क्लाउड बन रहे थे वो कुछ और बन रहे थे, लेकिन अभी जो क्लाउड बन रहे हैं वो कुछ और बन रहे हैं। क्लियर। अब जरा चलते हैं फिर से आगे, तो आर ई वी क्लाउड के अंदर एंटर करें तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के यहाँ पर बाद में देखेंगे, पहले बात करते हैं रेक्टेंगल की। देखिए यहाँ पर आपके revision cloud बनाने जा रहे हैं जो कि एक रेक्टेंगल के थ्रू बनाने जा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर रेक्टेंगल अभी जो ड्रॉ हो रहा है तो देखिए हमने क्या किया, रेक्टेंगल के ऊपर क्लिक किया, specify first corner point, specify second corner point. तो यहाँ पे जो revision cloud बन रहा है आपका, यस, यहाँ पे जो क्लाउड बन रहे हैं आपके वो यहाँ पर किस तरह से बन रहे हैं, रेक्टेंगल शेप के बन रहे हैं। लेकिन आप जैसे ड्रॉइंग कमांड में जाएंगे, ड्रॉइंग कमांड के बाद यहाँ पर क्लाउड में जाएंगे तो यहाँ पर भी आपके पास सबसे पहले यहाँ पर क्या है, रेक्टेंगल ही है। तो आप यहाँ से भी रेक्टेंगल बना सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पर। अब चलते हैं हमारे अगले पॉइंट के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर चलते हैं R E V, R E V cloud enter. Okay, यहाँ पर हमारे पास है नेक्स्ट पॉलीगन। यस, पॉलीगन के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो पॉलीगन के ऊपर क्लिक करने के बाद specify first point, second point, third point ऐसे देते हुए आप यहाँ पर अपना एक पॉलीगन ड्रॉ कर सकते हैं। यस, आप जितने साइडेड पॉलीगन यूज करना चाहेंगे उतने साइडेड यहाँ पर पॉलीगन्स बना सकते हैं revision cloud के थ्रू। जैसे कि हमने पॉलीगन ऑप्शन में भी देखा था, तो पॉलीगन ऑप्शन में क्या था, आपके मन, आपकी जो साइड्स लेनी थी, आपकी जितनी आपकी जो चॉइस थी उतनी साइड्स की आप यहाँ पर क्या कर रहे थे, पॉलीगन्स ड्रॉ कर रहे थे। इस बार क्या करते थे, revision cloud के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर पॉलीगन ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास first point and second point आपके पास सेम टू रहेगा और उसके बाद आप यहाँ पर क्लाउड ड्रॉ कर सकते हैं। बेसिकली हम बात करें तो देखिए यहाँ पर जब हम revision cloud को ओपन करते हैं तो यहाँ पर भी हमें क्या दिखता है, एक पॉलीगन्स का ऑप्शन दिखता है। उस पॉलीगन्स के ऑप्शन के थ्रू यहाँ पर देखिए फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट दिया, यहाँ पर सेकंड कॉर्नर पॉइंट दिया, उसके बाद देखिए यहाँ पर थ्री साइडेड पॉलीगन बनाना है, फोर साइडेड पॉलीगन बनाना है, फिफ्थ साइडेड पॉलीगन बनाना है, तो आप उसके हिसाब से बना सकते हैं। देखिए ये तो हो गया हमारे पास थ्री साइडेड पॉलीगन, बात करेंगे फोर साइडेड पॉलीगन, ये हो गया फिफ्थ साइडेड पॉलीगन और यहाँ पर हो गया सिक्स साइडेड पॉलीगन। क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा कि हम किस तरह से पॉलीगन्स बना सकते हैं यहाँ पर क्लाउड्स के अंदर। अब चलते हैं हमारे अगले ऑप्शन के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर देखिए अगला ऑप्शन कर रहे हैं आर ई वी क्लाउड के ऊपर एंटर कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए आर ई वी क्लाउड एंटर किया यहाँ पर। नेक्स्ट है हमारे पास फ्री हैंड। देखिए रेक्टेंगल कमांड के थ्रू यहाँ पर हमने क्या यूज किया था कि हमने जो क्लाउड बनाया था वो एक रेक्टेंगल शेप में था। यस, पॉलीगन्स के थ्रू हमने क्या किया था यहाँ पर कि हमारे जो क्लाउड बन रहा था वो एक पॉलीगन शेप में था। बट यहाँ पर बात करेंगे फ्री हैंड कमांड की, तो देखिए फ्री हैंड कमांड में अंदर क्या था, यहाँ पर फ्री हैंड कमांड के थ्रू क्या होगा यहाँ पर कि आपके पास जो first corner and second point आ रहा था वो यहाँ पर रह जाएगा। यस, यहाँ पर यूज नहीं होगा। जरा देखिए यहाँ पर क्या हो जा रहा है, स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट दिया यहाँ पर। उसके बाद देखिए आप जिस तरह से ड्रॉ करना चाहेंगे फ्री हैंडली, आपका ये जो क्लाउड है वो यहाँ पर ड्रॉ हो रहा है, लेकिन यहाँ से आपको कभी भी नेक्स्ट पॉइंट के बारे में नहीं पूछा जा रहा है कि आप यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट कौन सा देना चाह रहे हैं। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा। जरा देखिए एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए ड्राइंग कमांड के अंदर जाना है, यहाँ पे फ्री हैंड के ऊपर क्लिक कर सकते हैं आप। यहाँ पर देखिए यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए सेकंड पॉइंट एंडिंग पॉइंट या सेकंड पॉइंट यहाँ पर नहीं पूछा जा रहा है। जैसे मेरे को इच्छा हो रही है आप उस तरह से यहाँ पर क्लाउड को बना पा रहे हैं। क्लियरली समझ में आ चुका होगा कि यहाँ पर फ्री हैंड कमांड का किस तरह से यूज किया जा सकता है। अब चले हमारे अगले कमांड के ऊपर। तो देखिए अगला कमांड यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बात करें तो R E V, yes R E V cloud enter करें यहाँ पर। तो R E V cloud enter करने के बाद जरा बात करते हैं ऑब्जेक्ट कमांड की। यस, ऑब्जेक्ट किस लिए यूज होने वाला है जरा देखिए यहाँ पर। तो देखिए लाइन कमांड के थ्रू मैं कोई ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर रहा हूँ। जरा देखिए यहाँ पर लाइन कमांड के थ्रू एक ऑब्जेक्ट ड्रॉ करता हूँ। यहाँ पर ये मैंने एक ऑब्जेक्ट ड्रॉ किया है लाइन कमांड के थ्रू। ओके, अब मुझे चाहता हूं कि इस ऑब्जेक्ट के अंदर, इस ऑब्जेक्ट के अंदर कोई भी एक साइड हो वो मेरी क्लाउड के अंदर चेंज हो जाए। तो वो किस तरह से चेंज हो सकती है, तो वो हमारा काम कमांड करता है ऑब्जेक्ट कमांड। देखते हैं यहाँ पर आर ई वी, यहाँ पर R E V cloud enter किया मैंने। यहाँ पर R E V cloud enter करने के बाद अब जरा बात करते हैं ऑब्जेक्ट के ऊपर। यस, ऑब्जेक्ट के ऊपर बात करें यहाँ पर, तो देखिए ऑब्जेक्ट के ऊपर मैंने जैसे ही क्लिक किया, ऑब्जेक्ट के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे पूछा जा रहा है सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट, आप किस ऑब्जेक्ट को क्लाउड के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर क्लाउड के अंदर इस लाइन को कन्वर्ट करना चाहते हैं। अब जरा देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है, बात करें यहाँ पर रिवर्स द डायरेक्शन. यस, यहाँ पर अपनी अनुसार डायरेक्शन को भी चेंज कर सकते हैं। देखिए बेसिकली यस जो क्लाउड कमांड है ये कहाँ पर यूज होने वाला है, तो देखिए बेसिकली जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के अंदर आपको ट्रांसफार्मर डिजाइन करने के लिए बोला जाता है। यस, ट्रांसफार्मर का लाइन डिजाइन ड्रॉ करने के लिए बोला जाता है। तो वहां पर आप revision cloud का यूज बहुत अच्छे ढंग से कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप इसकी डायरेक्शन क्या रखना चाहते हैं। यस, आप इसकी डायरेक्शन रिवर्स करना चाह रहे हैं या नहीं करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन है यस एंड नो का। तो आप जो चाहे ऑप्शन को क्लिक करके यहाँ पर आप इसकी डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अभी आज जो क्लाउड की है डायरेक्शन वो यहाँ पर क्या चल रही है, यहाँ पर क्लाउड के अंदर जो डायरेक्शन चल रही है वो राइट हैंड साइड चल रही है। अब जरा देखिए यहाँ पर यस करते हैं तो ये इसकी डायरेक्शन क्या हो गई है, चेंज हो चुकी है। क्लियरली समझ में आ चुका होगा। किसी भी ऑब्जेक्ट को आप यहाँ पर revision cloud के थ्रू चेंजेस कर सकते हैं। क्लियर। अब चले हमारे अगले ऑप्शन के ऊपर। तो देखिए अगला ऑप्शन क्या है यहाँ पर देखिए यहाँ पर तो R E V cloud enter कर रहा हूं मैं यहाँ पर। R E V cloud enter करने के बाद अब जरा बात करें यहाँ पर देखिए मॉडिफाई है, फिर उसके बाद स्टाइल है। तो यहाँ पर बात करें मॉडिफाई कमांड की, तो देखिए सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर एक एक आर्क बना लेता हूँ यहाँ पर फ्री हैंड के थ्रू। देखिए यहाँ पर पहले मैं क्या कर रहा हूँ, एक यहाँ पर ड्राइंग क्रिएट कर देता हूँ। ओके, अब चाहता हूँ मैं इसको यहाँ पर मॉडिफाई करना। यस, मैं इसको मैं चाहता हूँ मॉडिफाई करना, तो मॉडिफाई कमांड के ऊपर क्लिक किया यहाँ पर। अब क्या करना है मुझे सेलेक्ट द पॉइंट करना है यहाँ पर। सेलेक्ट द पॉइंट करने के बाद अब जरा देखिए यहाँ पर जैसे ही आप किसी सेलेक्ट को पॉइंट करेंगे, जैसे जहां जहां से आपको यहाँ पर इसको सेलेक्ट करना है आप उसको क्लिक करेंगे तो वो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्टार्टिंग पॉइंट हो जाएगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पर देखिए आप जहां से जहां तक मॉडिफाई करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर मॉडिफाई करना चाहता हूँ तो यहाँ तक मैंने क्या कर दिया है, इस क्लाउड को मॉडिफाई कर लिया गया। अब जरा देखिए यहाँ पर देखिए जिसके ऊपर आप क्लिक करेंगे वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिसेबल हो जाएगा, मतलब यहाँ पर इरेज हो जाएगा। या फिर आप देखिए इसको इरेज करना चाहते हैं तो ये इरेज हो जाएगा आपके पास। यदि आप चाहते हैं कि इसको इरेज करना चाहेंगे, आप जिस पार्ट को इरेज करना चाहते हैं वो वाला पार्ट आपके लिए क्या हो जाएगा, इरेज हो जाएगा। तो देखिए बेसिकली मैं बात करना चाहूंगा, मैं ये वाला पार्ट को इरेज करना चाहूंगा तो इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर इरेज हो चुका है। अब यहाँ पर इसके बारे में डायरेक्शन के बारे में पूछा जा रहा है कि आप कौन सी डायरेक्शन रखना चाहेंगे, रिवर्स डायरेक्शन रखना चाह रहे हैं या आपकी जो नॉर्मल डायरेक्शन उसको रखना चाह रहे हैं। देखिए बेसिकली रिवर्स डायरेक्शन रखेंगे तो आपके पास ये डायरेक्शन आ जाएगी। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा कि यहाँ पर मॉडिफाई कमांड को किस तरह से यूज किया जा सकता है। क्लियर। अब जरा बात करते हैं स्टाइल की, करते हैं स्टाइल के यहाँ पे कि स्टाइल के लिए हमारे पास कौन कौन से ऑप्शन है। देखिए स्टाइल के ऊपर मैंने क्लिक किया यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारे पास है दो स्टाइल। देखिए यहाँ पर है नॉर्मल, फिर यहाँ पर आ रहा है कैलोग्राफी। अब जरा बात करते हैं यहाँ पर, देखिए नॉर्मल की बात करें तो देखिए नॉर्मल के ऊपर क्लिक करने पर हमारे पास जो क्लाउड होगा वो सेम टू सेम जो हमारे पास नॉर्मल क्लाउड चल रहा है वही नॉर्मल क्लाउड यहाँ पर चलेगा। जैसा कि अभी तक हमारे पास जो क्लाउड चल रहा है वो नॉर्मल क्लाउड ही यहाँ पर चलने वाला है। लेकिन बात करें हमारे पास जो नेक्स्ट ऑप्शन था वो था कैलोग्राफी। तो कैलोग्राफी के बारे में डिस्कस करें यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर चलते हैं आर, बात करें यहाँ पर आर ई वी क्लाउड के बारे में। देखिए आर ई वी क्लाउड के बारे में एंटर किया यहाँ पर, बात करें यहाँ पर स्टाइल के बारे में तो स्टाइल के ऊपर गए। फिर कैलोग्राफी के लिए मुझे सी एंटर करना है तो मैंने सी एंटर कर दिया यहाँ पर। सी एंटर करने के बाद देखिए यहाँ पर जो हमारे पास जो क्लाउड की जो स्टाइल थी वो यहाँ पर चेंज हो गई और कैलोग्राफी में चेंज हो गई। देखिए कैलोग्राफी क्या होती है यहाँ पर आप सब समझते हैं, कैलोग्राफी राइटिंग होती है, आप सभी ने देखी होगी कभी ना कभी। ओके, यहाँ देखिए यहाँ पर देखिए आपके पास जो बन रहा है फॉन्ट, जरा देखिए यहाँ पर जो क्लाउड बन रहा है वो यहाँ पर कैलोग्राफी फॉन्ट के अंदर चेंजेस हो गए। देखिए यहाँ पर जरा जूम करके देखें यहाँ पर, तो ये देखिए आपके पास देखिए पहले क्लाउड की जो स्टाइल थी वो आपके पास ये थी और सेकंड अब जो क्लाउड की स्टाइल है वो यहाँ पर क्या हो गई है, कैलोग्राफी में चेंजेस हो गई है। तो बेसिकली क्लाउड का इस्तेमाल आप किसी भी ड्राइंग को क्रिएट करने के लिए भी कर सकते हैं, हाईलाइटेशन करने के लिए भी कर सकते हैं, प्लस यहाँ पर देखिए कार्टून मेकिंग के अंदर भी आप बहुत ज्यादा कर सकते हैं। कार्टून मेकिंग जैसे कि आप कार्टून के लिए आप डिजाइन करना चाह रहे हैं, यहाँ पे कार्टून डिजाइन करना चाहते हैं AutoCAD के थ्रू, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर जैसे कि क्लाउड ड्रॉ करना है, यस बादल को बनाना है यहाँ पर, तो आप क्लाउड कमांड का यूज कर सकते हैं बहुत ईजी तरीके से। इसके साथ साथ आप उसके स्टाइल को चेंज कर सकते हैं, आप उसके फंक्शन को चेंज कर सकते हैं। देखिए बेसिकली बात करते हैं यहाँ पर आर ई वी क्लाउड को एंटर करेंगे आप जैसे ही, तो आर ई वी क्लाउड एंटर करने पर आपके पास सबसे पहले आर्क लेंथ आती है, ऑब्जेक्ट आता है, रेक्टेंगल आता है, पॉलीगन्स आता है, फ्री हैंड आता है, स्टाइल आती है और मॉडिफाई आता है। तो इस सभी कमांड को यूज करके आप अलग अलग टाइप के क्लाउड को बना सकते हैं। क्लियर है, आपको समझ में आ चुका होगा कि क्लाउड कमांड कहाँ पे यूज आने वाला है और इसको किस तरह से यूज किया जा सकता है। क्लियर, तो आप मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.